शैख़ सादी की पुस्तक गुलिस्ताँ दूसरा अध्याय चौथी कहानी। हर के एवा दिगरा पेशे तू आबुर्दो शमुर्द बेगुमा एवे तो पेशे दिगरा ख्वाहत बुरद। यानी दूसरे की बुराई करने वाले से तू यह आशा मत रख कि वो दूसरों के सामने तेरी प्रशंसा करेगा। जो औरों की तेरे सामने बुराई करता है वो तेरी भी औरों के सामने बुराई करेगा। एक चोर किसी धार्मिक मनुष्य के घर में घुसा, किंतु बहुत खोज ढूंढ करने पर जब उसे कुछ न मिला तब वह बहुत दुखी हुआ। उस भले आदमी ने उसकी यह अवस्था देखकर अपने बिस्तर में से कंबल निकालकर उसके रास्ते में जिधर से वह जाने वाला था फेंक दिया कि जिससे वो निराश न हो जाए। हमने सुना है कि जो असल धर्मात्मा होता है वह अपने दुश्मन का भी दिल नहीं दुखाता। तू जो कि सर्वदा अपने मित्रों से झगड़ा तकरार किया करता है उस पद को कैसे पा सकता है? धर्मात्मा लोग मुंह के सामने और पीठ पीछे एक ही प्रकार का स्नेह रखते हैं। वे लोग वैसे नहीं होते कि जो तुम्हारे पीठ पीछे तुम्हारी निंदा करते हैं, परंतु मुंह के सामने तुम्हारे लिए मरने को तैयार रहते हैं। तुम्हारे सामने बकरी के बच्चे की तरह नम्र रहते हैं और तुम्हारे पीछे मनुष्यहारी भेड़िए की तरह हो जाते हैं। जो कोई तुमसे तुम्हारे पड़ोसी के दोष वर्णन करता है वो तुम्हारा दोष भी अवश्य दूसरों के सामने प्रकट करेगा। शिक्षा। साधु पुरुषों का स्वभाव होता है कि वे अपने दुश्मनों का भी दिल नहीं दुखाते। वे लोग आगे पीछे समान प्रेम रखते हैं, लेकिन दुष्ट लोग सामने तो चिकनी चुपड़ी बातें बनाए करते हैं, हर तरह अपना प्रेम भाव दिखाते हैं, किंतु पीठ पीछे बुराइयां किया करते हैं। बहुत से भोले भाले लोग उनकी निंदाओं पर विश्वास कर लेते हैं और यह समझने लगते हैं कि यह अमुक मनुष्य की निंदा करता है, किंतु हमारी निंदा न करेगा। लेकिन उनको खूब ख्याल रखना चाहिए कि जो मनुष्य और की बुराई तुम्हारे सामने करता है वो तुम्हारी बुराई भी दूसरे के सामने अवश्य करेगा, क्योंकि दुर्जनों का तो स्वभाव ही ऐसा होता है। कहानी समाप्त।